Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे mediterranean sea के बारे में, जिसको कि मिडल ऑफ अर्थ के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ग्लोबल मैप पे भी अगर हम देखें तो एकदम मिड में ये लोकेटेड है। यहाँ पे तीन मेनली continent लगते हैं, जैसे नीचे यहाँ पे Africa continent है, साइड में इधर यहाँ पे Asia continent और ऊपर में Europe continent है। अब यहाँ पे इन सारे कॉन्टिनेंट्स की अराउंड 16 कंट्रीज जो हैं उन सब की कोस्ट लाइन जो है वो mediterranean sea में पड़ती है। जैसे कि अगर हम एक एक रीजन की बात करें तो Europe जो है उसकी अराउंड 6 कंट्रीज जो है उन सब की बाउंड्री यहाँ पे लगती है, कोस्ट लाइन यहाँ पे लगती है। Asia की यहाँ पे 4 कंट्रीज की कोस्ट लाइन है, उसके अलावा जो Africa continent है उसकी 5 कंट्रीज की इसमें कोस्ट लाइन है, और उन सब के अलावा यहाँ पे एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल टेरिटरी भी लोकेटेड है। और ये जो एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री है इसका नाम है टर्की, जिसका कुछ पार्ट जो है वो Europe में आता है और कुछ पार्ट Asia के अंदर आता है। इस वजह से ही इसको ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री बोला जाता है, जिसकी जो कोस्ट लाइन है वो mediterranean sea में पड़ती है। यहाँ पे एक स्ट्रेट भी है जिसको कि टर्किश स्ट्रेट या फिर बॉस्पोरस स्ट्रेट के नाम से जाना जाता है, जो कि ब्लैक सी को एगन सी के साथ में कनेक्ट करने का काम करती है। अगर हम Europe कंट्रीज की बात करें तो 6 कंट्रीज Europe की ऐसी हैं जिनकी कोस्ट लाइन mediterranean sea में लगती है, जिसमें पहली है ग्रीस, दूसरी हो जाएगी यहाँ पे इटली, थर्ड हो जाएगी यहाँ पे स्पेन, और फोर्थ यहाँ पे हो जाएगी मोनाको, फिफ्थ यहाँ पे फ्रांस है, और उसके अलावा सिक्स्थ यहाँ पे है माल्टा। इनको हम ऐसे याद रख सकते हैं जी I S M F M, ठीक है, जिसमें एफ एम के रूप में हम जो Europe कंट्रीज हैं जिनकी कोस्ट लाइन mediterranean sea में लगती है उन सबको याद रख सकते हैं। वैसे ही अगर हम अफ्रीकन continent की बात करें तो इसकी 5 कंट्रीज की कोस्ट लाइन यहाँ पे लगती है, जैसे कि तुनिशिया हो गया, अल्जीरिया हो गया, लीबिया हो गया, इजिप्ट हो गया और मोरक्को हो गया। इन सबको याद रखने के लिए हम इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं टी ए एल ई एम, जिसको कि तालेम हम बोल सकते हैं। यहाँ पे टी से तुनिशिया हो गया, ए से यहाँ पे अल्जीरिया हो गया, एल से लीबिया हो गया, ई से इजिप्ट हो गया और एम से मोरक्को हो गया। और वैसे ही अगर हम Asia की बात करें तो Asia की यहाँ पे 4 कंट्रीज की कोस्ट लाइन लगती है, जिसमें पहली है सीरिया, दूसरी है यहाँ पे इसराइल, थर्ड है यहाँ पे लेबनान और फोर्थ है यहाँ पे सिरिप, जो कि एक आइलैंड कंट्री है। इन सबको याद हम इस तरीके से रख सकते हैं एस आई एल सी, जिसको कि सिल्क के रूप में हम बोल सकते हैं, और यहाँ पे जो के है ये सी को रिप्रेजेंट कर रहा है, सी मतलब यहाँ पे सिरिप हो जाएगा। तो इस तरीके से जो भी mediterranean sea की कोस्ट लाइन की कंट्रीज है उन सबको हम याद रख सकते हैं। यही थी कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन mediterranean sea के बारे में और उसकी जो कोस्ट लाइन की कंट्रीज है उन सब के बारे में। सो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful, and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.